Hello and a very good evening to all. Welcome to SSC abhinay maths and this is Radhika Gupta. I hope कि आप सभी लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और आज के सेशन की शुरुआत करते हैं। तो भाई सबको ऑडियो एंड वीडियो यहाँ पर क्लियर है? एक बार जल्दी जल्दी से बताएंगे आप सभी को आवाज़, ऑडियो, वीडियो सब कुछ क्लियरली आ रही है। तो आज के सेशन को करें आगे शुरू। जय श्री कृष्णा, राधे राधे, राम राम। और आज हम बात करने वाले हैं बीमारियों के बारे में, यानी कि disease के बारे में। बहुत दिनों से मन में था ना कि मैम बीमारी नहीं पड़ी है, बीमारी आपने नहीं कराई है। बेटा होगा तो सब कुछ, पर वही है कि वक्त जिसका जब आएगा तभी हम पढ़ेंगे उसे। तो आज disease के ऊपर, कॉन्सेप्ट के ऊपर हम चर्चा करेंगे कि आखिर ये जितनी भी आप बीमारियां देखते हो, आजकल बहुत बीमारियां, पूरा दो साल कोरोना काल ने निकाल दिए, ठीक है, और उसी प्रकार से जितनी भी अन्य आप disease देखते हैं वो क्यों किस प्रकार से होती हुई आपको नजर आती हैं, किस विषाणु से हो रही है, कोई जीवाणु से हो रही है, कोई फंगल disease है, तो आपके अलग अलग रोगों को ये बनाती हुई नजर आती हैं। अब आपके मन में जब भी disease का कॉन्सेप्ट आता है या आप जब भी सोचते हो कि भाई कोई बीमारी हुई है किसी को, तो आखिर आप इस वर्ड से क्या समझते हो? आप सबसे पहले समझेंगे कि मैम कोई बीमार हुआ है, इसका मतलब उसका स्वास्थ्य ठीक नहीं है, यही मन में आएगा। क्यों भाई, जब कोई बीमार होता है तो आप क्या बोलेंगे कि मैम उसका स्वास्थ्य ठीक नहीं है। बट आखिर ये स्वास्थ्य है क्या, हेल्थ क्या है? जिस कॉन्सेप्ट को हम बीमारी से लिंक कर रहे हैं तो उसमें अगर हम जाने कि ये हेल्थ क्या है, डब्ल्यू एच ओ यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के हिसाब से आपने ये भी सुना है कि अगर कोई व्यक्ति फिजिकली, मेंटली और सोशली, शारीरिक रूप से या हम बात करें इमोशनली वो स्ट्रांग है या नहीं है, मेंटली स्ट्रांग है या नहीं है, या फिजिकली स्ट्रांग है या नहीं है, तो उसको हम हेल्थ या हेल्दी पर्सन बोलते हैं। यानी कि ठीक है भाई, अगर वो व्यक्ति इन तीनों कैरेक्टर्स को, इन तीनों एस्पेक्ट्स को फुलफिल कर रहा है तो हम कह सकते हैं हाँ वो व्यक्ति हेल्दी है या वो व्यक्ति स्वस्थ है। और अगर वो उन तीनों चीज़ों को नहीं मेंटेन कर पा रहा, मतलब वो बीमार है, वो क्या है, वो रोगी है। तो इन्हीं सब चीज़ों के ऊपर चर्चा करेंगे। आ चुके हैं, नमस्कार, गुड इवनिंग, और सेशन को कर देंगे शेयर अपने सभी दोस्तों, भाइयों, बहनों तक। चलो तो भैया करते हैं इसका शुभ आरंभ। अब सबसे पहले एक एक छोटे छोटे वर्ड को हम समझेंगे, हेल्थ और disease. जैसा कि मैंने आपको अभी बताया कि आखिर हेल्थ क्या है। डब्ल्यू एच ओ के अनुसार अगर आप तीन एस्पेक्ट्स को पूरा कर रही हैं, आप फिजिकली स्वस्थ हैं, मेंटली स्वस्थ हैं और सोशली। अब बोलोगे मैम हमें अगर कोई बीमारी नहीं है तो हम कह देते हैं मुझे सर्दी जुकाम नहीं हुआ हुआ, बुखार नहीं आ रहा, मेरे हाथ पाँव में दर्द नहीं है, तो मैं फिजिकली स्वस्थ हूँ। मेंटल स्वस्थ होना, मेंटल स्वस्थ स्वस्थ होना मतलब तुम्हें किसी चीज़ का स्ट्रेस नहीं है, तुम किसी एनजाइटी में नहीं हो, किसी चीज़ का डिप्रेशन नहीं है, मतलब आपको मानसिक तौर पे कोई बीमारी यहाँ पर नहीं लगी हुई है, आप मेंटली डिप्रेशन में नहीं हो या किसी अन्य स्ट्रेस में नहीं हो, आप मेंटली स्वस्थ हो। या आप, आपका आसपास का जितना भी सराउंडिंग है, मान लो तुम तो बहुत घर में बहुत ज़्यादा साफ सफाई रखते हो, मगर तुम्हारे घर के जैसे ही हम बाहर निकले वहाँ एक प्रॉपर खुली हुई नाला है, ठीक है, एक खुला हुआ नाला है जिसके ऊपर हजारों लाखों मच्छर बने हुए हैं। आपके आगे जाएंगे तो एक कूड़े का ढेर बना हुआ है गली में, आसपास का मोहल्ला सारा इसी प्रकार से दूषित एनवायरनमेंट में रह रहा है। तो आप अपने घर को साफ अगर रख रहे हो और अपने आसपास के एरिया को साफ नहीं रख रहे हो तो आखिर कब तक आप स्वस्थ रह पाओगे? कब तक आप स्वस्थ रह पाओगे? एक ना एक दिन वो बाहर की जो गंदगी है वो अंदर भी आएगी और अंदर आएगी तो तुम्हें भी बीमार करेगी। उसी लिए कहा जाता है कि आप स्वयं भी स्वस्थ रहें और अपने सराउंडिंग्स को भी साफ रखें। मतलब अपने इर्द गिर्द आप जहाँ रह रहे हैं, आपकी जो सोसाइटी है, आपका जो एनवायरनमेंट है, आप उसको भी क्या करें, स्वस्थ रखें और साफ रखें। इसी को कहा गया है कंप्लीट स्टेट ऑफ वेलबींग। यानी कि ये क्या है, आप पूर्ण रूप से स्वस्थ तब कहे जाओगे। आपको कोई शारीरिक तौर पे पर्सनल बीमारी नहीं है, मेंटल भी आप स्वस्थ हो और आप सोशली भी आप यहाँ पर क्या हो, हेल्दी हो। चलिए, तो इसको हम यहाँ पर क्या कहते हैं कि आप हेल्दी हैं। लेकिन मैम अगर मान लो हम अपनी हेल्थ को मेंटेन ना कर पाएँ, है ना, हम ना कर पाएँ, क्योंकि कई सारे ऐसे फैक्टर्स होते हैं जिससे हम अपने आप को स्वस्थ रख सकते हैं। लेकिन आज के टाइम का युवा, आप अगर अपनी बात करो, आप अगर बात करो अपने जितने भी साथ के दोस्त हैं, भाई बहन जो भी आपके साथ वर्किंग हैं या नहीं भी हैं, तैयारी भी कर रहे हैं, तब भी क्या आप खुद को स्वस्थ रख पाते हो? बोलो नहीं मैम, हमें इतना टाइम ही नहीं मिलता। आखिर कैसे खुद को स्वस्थ रखा जाए? क्या ऐसा कॉन्सेप्ट है? आप प्रॉपरली योगा करो, अपने आसपास साफ सफाई रखो, मेडिटेशन करो, मेंटली भी हेल्दी हो, अच्छा खाना खाओ, जंक फूड वगैरह आप बिल्कुल मत खाओ, तो आप हेल्दी रहोगे। बहुत सारे तरीके हैं, लेकिन इंसान को आजकल क्या है मैम, मानना ही नहीं है, बिल्कुल भी नहीं मानना है। और वो क्या पड़ जाता है, बीमार पड़ जाता है, तो फिर कहता है कि भैया अब कौन सी दवाई दारू ली जाए जिससे इलाज बढ़िया हो जाए। तो इसीलिए कहते हैं रोग कई तरीके से बनते हैं, करेक्ट? रोग हमारे कई तरीके से बनते हैं। तो हम जो बात करते हैं ना, मुख्य तौर पे इलनेस हो रही है, बीमार हो रहे हैं, अगर आप अपने आप को अगर आप अपने आप को स्वस्थ रखना चाहते हैं, योगा करें, व्यायाम करें, हेल्दी खाना पीना खाएं और आप खुद भी स्वस्थ रह सकते हैं। लेकिन मान लो आप बीमार पड़ रहे हो, आप बार बार बीमार पड़ रहे हो, तो इसका ऐसा क्या रीज़न है या बीमार क्यों पड़ते हैं, किस वजह से पड़ते हैं, बीमारियां क्या होती हैं? तो मैम मुख्य तौर पे बीमारियों को मैं दो अलग अलग प्रकार से वर्गीकृत करूंगी। आप लोगों ने एक चीज़ ज़रूर देखी होगी, आपने एक चीज़ देखी होगी, कभी-कभी एक बच्चे का जन्म हुआ, मान लो जो नोट्स बना रहा है साथ में बना लेना, एक बच्चे का जन्म हुआ और वो किसी बीमारी से पीड़ित है, ठीक है, उसको कोई ऐसा रोग है जो उसको उसके माँ बाप से मिला है, तो आप कह सकते हो कि भैया इस व्यक्ति को जो बीमारी मिली है वो जन्मजात है, यानी कि इस बच्चे में इसके माता पिता से वो बीमारी आई है। लेकिन दूसरा एस्पेक्ट क्या है कि मैम बच्चा पैदा हो गया, होने के बाद बाहर के वातावरण में आने के बाद उसको दो चार महीने बाद ठंड लगी, निमोनिया हो गया, या उसको पीलिया हो गया, या उसको टाइफाइड हो गया, या उसको आम सर्दी जुकाम हो गया, मतलब उसने पैदा होने के बाद वो रोगों को अपनी बॉडी में एक्वायर किया है। तो दो एस्पेक्ट हमने पढ़े, क्या पढ़े हमने? बीमारियों को दो प्रकार से वर्गीकृत किया। एक जो आप अपने आसपास की सराउंडिंग से एक्वायर करते हो, जो आपने क्या करी है, अर्जित करी है, उनको कहते हैं एक्वायर्ड डिजीजेस।
सब जानते हैं इसके बारे में कि अभी कोरोना काल भी क्या था, पैदा होते ही तो बच्चा नहीं हो रहा था कोरोना से पीड़ित। जो आसपास के सराउंडिंग में वायरस है, बैक्टीरिया है, वो सारे क्या करा रहे हैं, रोग करा रहे हैं, उन्हें एक्वायर्ड disease कहते हैं। लेकिन यही अगर मैं बात करूं कुछ बीमारियां जो बच्चे के अंदर जन्मजात होती हैं, जैसे डाउन सिंड्रोम के साथ बच्चा पैदा हो रहा है या बच्चे को कोई और अन्य बीमारी दिखाई दे रही है, तो उनको कॉन्जेनाइटल disease कहते हैं, जन्मजात रोग यहाँ पर कहते हैं। तो हमने दो प्रकार के भागों में इसको वर्गीकृत कर दिया। लेकिन यहीं पर मैम जो जन्मजात है वो तो ठीक है, हमारे आनुवांशिक विकार होंगे, माता पिता के अंदर से जो भी जीन्स आए हैं उनके थ्रू हमें वो बीमारियां लगी हैं। परंतु अगर वो रोग हमें आसपास की बीमारी, आसपास के वातावरण से लगा है, तो या तो वो इस प्रकार से हो सकता है कि वो फैलने वाला हो, कि भैया मुझे अगर आम सर्दी जुकाम है तो मेरे संपर्क में आओगे तो तुम्हें भी हो जाएगा, कोरोना है तुम संपर्क में आओगे तुम्हें भी हो जाएगा, जिन्हें हम कहते हैं कम्युनिकेबल डिजीजेस, ठीक है, संक्रामक रोग जिनको कहा जाता है। तो दो प्रकार के रोग में एक सबसे पहला आता है कम्युनिकेबल, जिसको संचारी रोग कहा जाएगा, और दूसरा क्या होता है जिसको कहते हैं नॉन कम्युनिकेबल, जो फैलता नहीं है। किसी को अगर आप बोलेंगे कैंसर है तो कैंसर आसपास के लोगों को फैलता हुआ नहीं दिखाई देगा, लेकिन कोरोना है तो वो ज़रूर फैल जाएगा। तुम कैंसर के पेशेंट के साथ बैठ सकते हो, कोरोना के पेशेंट के साथ नहीं बैठ सकते हो। रीज़न क्या है? यही है मैम, एक फैलते हैं और दूसरे नहीं फैलते हैं। तो रोगों को हमने दो प्रकार से वर्गीकृत किया। चलो, रोगों को हमने दो प्रकार से वर्गीकृत किया कि भैया या तो वो एक्वायर्ड होगा, उपार्जित होगा, या फिर वो जन्मजात रोग होगा। एक स्टूडेंट का कमेंट था कि मैम आप साइड हो जाया करिए ताकि हम नोट्स बना लें, हम क्लास में रनिंग नोट्स बना दें। बेटा आपका कमेंट मेरे पास तक मिल चुका है, ठीक है, लेकिन मैं आपसे यही कहना चाहूँगी, मैं प्रॉपर आपको प्रॉपर टाइम दे रही हूँ, आप अपने नोट्स बना सकते हो, ठीक है। मैं बिल्कुल स्क्रीन से हट के आपको नोट्स बनाने का पूरा पूरा टाइम यहाँ पर दे रही हूँ, ठीक है। हाँ जी, तो ये कॉन्जेनाइटल वाली कैसे दिख रही है? आनुवांशिक विकार है। जो जन्मजात रोग हैं वो किसकी वजह से हो रहे हैं? हम ऐसा तो नहीं है तुम कहोगे मैम सर्दी जुकाम हो गया था माता पिता को, वही बच्चे के अंदर सर्दी जुकाम आ गए, नहीं, वो आपके जीन्स के अंदर कुछ डिसऑर्डर होगा कि हीमोफीलिया है, डाउन सिंड्रोम है, ये आपके जीन्स की प्रॉब्लम है, जेनाइटल रोग उसको हम कहते हैं, इसीलिए हमने उसको क्या नाम दिया, आनुवांशिक विकार नाम दिया। दूसरी तरफ संचारी और गैर संचारी यानी कि संक्रामक और गैर संक्रामक इनको यहाँ पर कहा जाता है। बोलो भाई कोई समस्या? इतनी कहानी समझ में आई मैम? लेकिन रोग एक तो मुझे इस तरीके से दिखाई दे रहे हैं, दूसरे देखते हैं जब हम प्रॉपरली खाना पीना नहीं खाते, ठीक है, जब हम प्रॉपरली खाना पीना नहीं खाते, जिनको हम कहते हैं न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी डिसऑर्डर्स, यानी कि मैंने विटामिन ए नहीं लिया तो मेरे को रतौंधी हो गई, नाइट ब्लाइंडनेस हो गई, मैं विटामिन सी नहीं ले रहा मुझे स्कर्वी हो गई, मैंने विटामिन डी नहीं लिया मुझे रिकेट्स हो गए। तो रोग एक वो भी होते हैं जो आप कुपोषण की वजह से देखते हैं, जो आपके न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसीज होती हैं, आपको पोषण नहीं मिल रहा, आप क्या हो जाएंगे, बीमार हो जाएंगे।
ठीक है, बोलो बात समझे? तो भैया ये अलग अलग दिखाई देते हैं। अब इनमें जो रोग तुम्हें फैलते हुए नजर आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं, वो किस वजह से होते हैं, कौन कराता है रोग, है ना, कौन कराता है रोग। वहां आपने कई बार ये सुना है कि मैम मुझे ना किसी मच्छर ने काट लिया और मुझे डेंगू हो गया, मुझे चिकनगुनिया हो गया, एक मच्छर आके काट गया। या तुम बोलोगे कि मैम मेरे पेट में एक जीवाणु आया था और वो आकर के मुझे क्या करा गया, रोग करा गया, टाइफाइड हो गया। आखिर इन सब का मुद्दा क्या है? अच्छा ठीक है राजेश जी, और बताओ भाई। दो बजे क्लास होती है मंगलवार को, आप लोगों का जो 2000 मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन सीरीज है वो स्टार्ट की गई है, तो हर मंगलवार को science की क्लास हुआ करेगी आपकी दोपहर में दो बजे। ट्राई करेंगे उसको एक बजे ही कर दें। सबको समझ आ रहा है? चलिए, तो मैम दो चीज़ें दिखाई देती हैं। अब इन्हीं को मैंने कैसे डिवाइड किया, इनको मैंने ऐसे डिवाइड किया, देखो भाई आपके माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं, यानी कि जिसको हम क्या कहते हैं, सूक्ष्म जीव। ध्यान से समझना बात को, सूक्ष्म जीव। अब अब तक हम पढ़ते आए ना कि सूक्ष्म जीव होते क्या है, बहुत सारे सूक्ष्म जीव होते हैं, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं, जिसमें आता है आपका बैक्टीरिया, जिसमें आता है आपका वायरस, जिसके अंदर आता है आपका, रुक जाओ भाई, फंगस, ठीक है, फंजाई जिसको आप कहोगे, प्रोटोजोआ। इन सबसे क्या होती है मैम, इन सबसे हमें अलग अलग बीमारियां होते हुए नजर आती हैं। जीवाणु से कोई बीमारी हो गई, विषाणु से कोई हो गई, आपने कहा कि भैया कोरोना वायरस है, विषाणु से हो गया, पोलियो का वायरस आ गया, या बैक्टीरिया से तुम्हें टाइफाइड हो गया, हैजा हो गया। आपने बोला फंगस है, फंगस से दांत खात खुजली हो गई, कवक की वजह से आप दांत खात खुजली देखते हो, प्रोटोजोआ है, इसकी वजह से आपको बीमारियां दिखाई देंगी। मतलब ये सब छोटे छोटे से ऐसे ऑर्गेनिजम्स हैं, ऐसे सूक्ष्म जीव हैं जो बीमारी करा रहे हैं, जो बीमारी करा रहे हैं। बहुत ध्यान से सुनना भैया, जो बीमारी करा रहे हैं। तो मैम ये सभी माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को मैंने एक बिल्कुल डब्बे में बंद किया और मैंने बोला आज से इनका नाम है पैथोजन। क्या नाम है? पैथोजन नाम है। मतलब मुझे कुछ और समझ नहीं आया, मैं मैंने कहा भाई मैं तो इनका नाम दे दूंगी, मैं इनको बोलूंगी पैथोजन। ये सारे के सारे क्या बन गए? पैथोजन बन गए। मतलब जो बीमारी को करवाते हैं, जो बीमारी को करा रहे हैं, these are called as pathogen कह लो या कारक जीव कह लो, पैथोजन कह लो या कारक जीव कह लो, ठीक है। इनको कहा जाता है कॉजेटिव एजेंट ऑफ disease, ये बीमारी को कराते हैं। बोलो समझे कि नहीं समझे?
मैम आज हमको फीवर पकड़ा है बेटा, अभी हम सारे रोग पढ़ेंगे, अभी हम सारे रोग पढ़ेंगे कि मैडम बैक्टीरिया से जितने हो रहे हैं, वायरस से जितने हो रहे हैं, कवक से जितने हो रहे हैं, वो क्या क्या रोग हैं, कौन कौन से, पीत ज्वर हो चाहे तुम्हारा डेंगू, चिकनगुनिया, टाइफाइड, सब पढ़ेंगे। तो पैथोजन का मतलब समझ आया, कारक जीव जो बीमारी को करा रहे हैं। अब तुम्हारे सामने ढेर सारे क्या है मैम, ये मच्छर हो गया, या आपके सामने ढेर सारे ये जितनी भी प्रजातियां तुम्हें दिखाई दे रही हैं वायरस की, बैक्टीरिया की, कवक की, इनको कहा जाता है पैथोजन। बोलो बात समझे कि नहीं कि मैम मेरी बॉडी में एक छोटा सा मट्टी से क्या चला गया, एक छोटा सा माइक्रो ऑर्गेनिज्म, एक छोटा सा सूक्ष्म जीव, और उसने क्या करा दिया, उसने मुझे हाथी पांव करा दिया, उसने पैर का साइज इतना बड़ा कर दिया, वुचेरिया बैनक्रॉफ्टी क्या करेगा, हाथी पांव करा देगा। वो सभी के सभी क्या हैं, वो आपके पैथोजन हैं। लेकिन मैम एक कहानी थोड़ा सा हमें समझा दो कि आप तो ये कह रहे हो, नीरज अभी सब समझ में आएगा, अभी आप तो ये कह रहे हो कि मच्छर कर रहे हैं, बीमारी को मच्छर भी कर रहे हैं कि आपने मच्छर काटा डेंगू हो गया, मच्छर काटा चिकनगुनिया हो गया, तो मच्छर का क्या काम है? ये जितने भी मुझे कीड़े मकोड़े दिखाई दे रहे हैं ये क्या है फिर? अगर ये कारक जीव हैं तो ये क्या है बेटा? ये होते हैं वेक्टर। दो वर्ड्स मैं आपको बताऊंगी, दोनों वर्ड्स का डिफरेंस बेहद इंपॉर्टेंट है। ये क्या है? ये कहे जाते हैं पैथोजन, जो कारक जीव हैं जो बीमारी को कॉज कराते हैं कि अगर बैक्टीरिया नहीं आएगा तो मेरे पास कोई भी बीमारी नहीं आएगी, ठीक है। लेकिन मान लो कि मैम मलेरिया हुआ है, अब मलेरिया के अंदर मलेरिया का जो मेन जिसे आप पैथोजन कहते हो वो क्या है, वो प्लाज्मोडियम है। लेकिन वो मलेरिया का प्लाज्मोडियम सबकी बॉडी में कैसे आ रहा है? जब वो मच्छर एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति को काटता हुआ घूम रहा है और क्या करा रहा है, सबको मलेरिया करा रहा है। तो मच्छर, कीड़े मकोड़े, ये जितने भी आपको दिखाई दे रहे हैं, इनको हम किस कैटेगरी में रखते हैं? वेक्टर की कैटेगरी में रखते हैं, वाहक की कैटेगरी में रखते हैं। बोलो कोई समस्या किसी को लगी या नहीं? शिवा अभी पढ़ेंगे इसके बारे में, है ना, अभी पढ़ेंगे। तो आप जितने भी यहाँ पर आप गए किसी से हाथ मिलाने, भैया क्या है उसके हाथ में? सूक्ष्म जीव हैं, वायरस, प्रोटोजोआ, बैक्टीरिया, कवक, ये जितने भी सूक्ष्म जीव हमने पढ़े, जो पैथोजन जिन्हें हम कहते हैं, उसके हाथ में ये सारे छोटे छोटे से सूक्ष्म जीव हैं। तुम नॉर्मल थे, तुम्हारे पास कोई बीमारी नहीं थी, तुमने जाके उससे हाथ मिलाया, तुमने ध्यान नहीं दिया और वो वायरस, कोरोना वायरस तुमने पकड़ लिया। यही हुआ था कोरोना में, याद करो कोरोना में यही हुआ था। आपको बीमारी फैल रही थी, आप नॉर्मल थे, लेकिन आप दूसरे संक्रमित व्यक्ति के संपर्क में आते ही क्या कर रहे थे, उस वायरस को अपने अंदर बॉडी में ले पा रहे थे। इसे कहते हैं ये पैथोजन है। ये वायरस जो इसके पास है या जो बैक्टीरिया है ये पैथोजन है। तो मैंने आपको दो वर्ड्स बताए, दो वर्ड्स क्या है मैम, इधर ध्यान से सुनो जरा।
एक हमने बात करी नंबर वन पैथोजन की, तो सारे के सारे पैथोजन क्या होते हैं, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं। दूसरी मैं आपको बात करूंगी यहाँ पर वायरस की, सॉरी वेक्टर की। वेक्टर क्या है, वाहक है। वाहक यानी कि दैट ट्रांसमिट द disease, जो बीमारी फैला रही हैं, जो बीमारी या रोग फैलाते हैं। अच्छा, ये बताना इतना आवश्यक क्यों था मैम, क्योंकि इस पूरे चैप्टर में कई जगह मैं ये पढ़ूंगी कि आपके इस बीमारी का पैथोजन क्या है या इसका कारक जीव क्या है या इसका जो वेक्टर है वो क्या है। फॉर एन एग्जाम्पल, ध्यान से समझना, फॉर एन एग्जाम्पल मैंने आपको बोला मलेरिया है। अच्छा, कितने लोगों को मलेरिया का पैथोजन पता है? बताओ भाई, इसका पैथोजन क्या होगा? पैथोजन, पैथोजन यानी कि हिंदी में हम उसको कह रहे हैं कारक जीव, जो उसको करा रहा है, जो उसको करवा रहा है। इसको क्या हो गया, चलो ये भी चलेगा भाई बेटा। चलिए, इसका पैथोजन क्या है, क्या आंसर दोगे? आंसर आ रहा है मादा करके कुछ है, बस यही तो नीतीश जी बहक गए। प्लाज्मोडियम है इसका पैथोजन, कारक जीव। प्लाज्मोडियम क्या है, अब याद करो हमने एनिमल किंगडम पढ़ा था। एनिमल किंगडम में मैंने आपको बताया था कि kingdom Monera, Protista, fungus, plants, animals, जिसमें हमने जब किंगडम प्रोटिस्टा पढ़ा था वहां पे पढ़ा था एक अमीबा आता है, एक युगलीना आता है, और वहीं पर प्लाज्मोडियम भी पढ़ा था कि ये मलेरिया करा रहा है। बोलो कहानी समझ पा रहे हो? तो यही प्लाज्मोडियम कहाँ आ रहा है, प्रोटिस्टा के अंदर आ रहा है, और क्या करा रहा है, बीमारी करा रहा है। लेकिन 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 किसी व्यक्ति की बॉडी में अगर प्लाज्मोडियम है, मान लीजिए मेरे बॉडी में है, एक नॉर्मल मच्छर आया, आके मुझे उसने काटा, और जैसे ही वो मुझे काटेगा तो वो मच्छर नॉर्मल था, मच्छर को मलेरिया नहीं था, लेकिन मेरी बॉडी का प्लाज्मोडियम कहाँ चला गया, उस मच्छर की लार में चला गया, और वही मच्छर जाके अगर किसी नॉर्मल व्यक्ति को काट देगा तो वो प्लाज्मोडियम मेरी बॉडी से कहाँ पहुंचाएगा, उस दूसरे व्यक्ति की बॉडी में पहुंचा देगा। वो है मादा एनोफिलिस का मच्छर, इसे कहते हैं इसका वेक्टर, मादा एनोफिलिस।
ठीक है, जिसे हम कहते हैं फीमेल एनोफिलिस मॉस्किटो। वो लोग कॉन्सेप्ट समझेगी नहीं, जल्दी से बताओ एक बार कि अब अगर आपसे पूछा जाए कि बीमारी करा कौन रहा है, कारक जीव क्या है, तो मैम प्लाज्मोडियम है, और फैला कौन रहा है, वो वेक्टर है। तो हर बीमारी का ना सेपरेटली हम इसी प्रकार से समझते हैं, हर बीमारी का इसी प्रकार से हमें समझना है कि वेक्टर क्या है और इसका पैथोजन यहाँ पर क्या है। I hope this is clear to everybody. इसी तरीके से ये दोनों डिफरेंस आपके इंपॉर्टेंट है। आपसे पूछा जाए जितने भी सूक्ष्म जीव हैं क्या वो वेक्टर हैं? नहीं भैया, वो पैथोजन है, वो कारक जीव हैं, क्योंकि वही तो असल मसला है जो बीमारी करा देता है, वही तो असल मसला है। लेकिन लेकिन मैम फैलाने का काम कौन कर रहा है? वो मच्छर कर रहा है। इसीलिए कहते हैं आसपास में हेल्दी रहना है तो मच्छर नहीं होने चाहिए, क्योंकि मच्छर तुम्हें नहीं पता कब कहाँ से कौन सा रोग लेके तुम्हें काट दे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे। इसी के साथ ये हमारी मुख्य बीमारियां जो इन सभी अलग-अलग सूक्ष्म जीव से दिखाई देती हैं, चाहे वो वायरल हो, बैक्टीरिया हो, फंगस हो, प्रायन हो, या आपकी पैरासाइट हो, या फिर आपकी पैरासाइट हो। बोलो कोई समस्या लगी किसी को यहाँ तक? लेकिन मैम ये सारी बीमारियां हमें होती कैसी हैं? मतलब इन्होंने तो कर दी, अब तुम किसी के आसपास संपर्क में चले गए जो खांस रहा है, जिसको प्रॉब्लम हो रही है, ठीक है, आप कहीं किसी भी हालत में जब आप बीमार हैं और आप किसी भी पब्लिक प्लेस में जाते हैं, किसी दोस्त के साथ बैठ जाते हैं, ओपनली छींक रहे हैं, खांस रहे हैं, तो भैया ये और लोगों में सर्कुलेट हो जाती हैं। तो इनको हम कहते हैं कम्युनिकेबल डिजीजेस, यानी कि संक्रामक रोग, यानी कि संक्रामक रोग। और मुझे नहीं लगता कोरोना काल के बाद किसी को भी इस फैक्टर को समझाने की ज़रूरत है कि संक्रामक क्या होता है, कैसे बीमारियां फैलती हैं और कैसे आपको इनका बचाव करना है। तो ये कम्युनिकेबल हैं, लेकिन कुछ ऐसी होती हैं जो नॉन कम्युनिकेबल होती हैं। जैसे मान लो तुम मोटे होते चले जा रहे हो, तुम खाते जा रहे हो, मोटे होते जा रहे हो, अब तुम्हारे मोटे होने से पड़ोसी थोड़ी मोटा होगा तुम्हारा, भले ही वो खा रहा हो या ना खा रहा हो। मैम हम खा रहे हैं, हम मोटे होंगे, हम खूब टेंशन ले रहे हैं, खूब स्ट्रेस ले रहे हैं, हमें नींद नहीं आ रही, हम इंसोम्निया का शिकार हैं, तो ये प्रॉब्लम किसको है? हमें है। ये किसी दूसरे के अंदर फैल जाएगी क्या? बिल्कुल नहीं फैलेगी। ठीक है, ये किसी दूसरे के अंदर बोलो फैलेगी? बिल्कुल भी नहीं फैलेगी। तो आप अगर ऐसी कोई हरकत कर रहे हो, रात में तीन बजे तक जग रहे हो, नींद नहीं आ रही है तब, है ना, पढ़ रहे हो तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर तुम खाली अपना समय ज़ाया कर रहे हो, इंसोम्निया के शिकार हो, तो भैया आप क्या है, नॉन कम्युनिकेबल प्रॉब्लम है, ये किसी दूसरे में नहीं फैलती है। आप ओबेसिटी के शिकार हैं, एक व्यक्ति पतला है, अगर वो इस बात से दुखी है कि मैं पतला हूँ, मैं मोटा क्यों नहीं हो रहा, ये भी नॉन कम्युनिकेबल है। वो चाहे कि मैं सबको पतला कर दूं, कतई नहीं हो सकता। तो ये संक्रामक और गैर संक्रामक के बीच का फर्क होता है कि कुछ बीमारियां जो इजीली फैल जाती हैं, कुछ बीमारियां नहीं फैलती हैं। बोलो कोई समस्या लगी यहाँ तक? अब जैसे मोहतरमा है, पता नहीं क्या चाहती हैं, खाए जा रही हैं, मोटी फिर भी नहीं हो रही हैं। मलेरिया कम्युनिकेबल है? मलेरिया नहीं बेटा, कम्युनिकेबल नहीं है। आपको है तो दूसरे को नहीं होगा, लेकिन अगर वो मच्छर आपसे दूसरे को पहुंच गया तो ज़रूर कम्युनिकेबल हो जाएगा, तो ज़रूर फैल जाएगा।
ठीक है, इसे कहते हैं नॉन कम्युनिकेबल disease. इसी के अंदर एक कैंसर भी आता है। अब कैंसर क्या होता है? कैंसर कभी अगर किसी एक व्यक्ति को है तो वो किसी दूसरे व्यक्ति को नहीं होगा, लेकिन कैंसर के अंदर जो कोशिकाएं होती हैं वो अगर एक कोशिका खराब हुई है तो वो अपने आसपास की सारी कोशिकाओं को लेके डूबती है और इसी वजह से कैंसर बढ़ता जाता है, फैलता जाता है। ये जो रोग है ये कहने को नॉन कम्युनिकेबल है, आपसे किसी दूसरे व्यक्ति में नहीं पहुंचेगा, लेकिन जिस व्यक्ति को है उस व्यक्ति का अगर एक छोटा सा सेल खराब हुआ है तो उसके आसपास के सारे सेल खराब होते चले जाएंगे। इसीलिए हम ये देखते हैं कि फर्स्ट स्टेज ऑफ कैंसर में क्या होता है, मान लो हाथ का कोई एक छोटा सा पार्ट है जहां पर कैंसर का सेल बन गया, वो कैंसर का सेल आसपास के सारे सेल्स को धीरे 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 करके विद टाइम क्या कर देगा, कैंसरस बना देगा और उसी वजह से कैंसर बढ़ता चला जाता है। पूरी बॉडी के जो इस भी पार्ट में हुआ है उसके तरफ आपकी इसकी ग्रोथ जो है वो देखने को मिल जाती है। क्लियर? तो ये होता है कैंसर। ये बीमारी आपको इस प्रकार से देखने को मिल जाती है। तो हम जो यहाँ पे अलग-अलग रोगों के बारे में आज बात करने वाले हैं उसकी दो कैटेगरीज मैंने आपको बताई, एक संक्रामक, दूसरी गैर संक्रामक। ये वो बीमारियां हैं जो आप किसी भी तरीके से पूरे एनवायरनमेंट में रह के अर्जित कर रहे हो, अपने जन्म के बाद देख रहे हो। लेकिन कुछ बीमारियां हम क्या करते हैं, हम अपने पैदा होने के साथ साथ लेकर आते हैं, जिन्हें हम जन्मजात या कॉन्जेनाइटल कहते हैं। दो अलग अलग डिविजन्स इसके हमने यहाँ पर देखे। तो जो लिखना चाहते हैं भैया इसको नोट कर लेंगे एक बार। एक एक जो आपका डिफरेंस है कि पैथोजन क्या है और वेक्टर क्या है, इसको अच्छे से याद कर लेना, कई सवाल यहाँ से आपके बन जाते हैं। अगला मैंने आपको क्या बताया, जो disease है, जो रोग हैं, वो रोग या तो जन्मजात हैं, कॉन्जेनाइटल, या क्या होंगे, एक्वायर्ड, उपार्जित रोग। इसके अंदर कौन से रोग आते हैं, जो आपके जेनेटिक डिसऑर्डर होते हैं, आनुवांशिक विकार जिसको हम कहते हैं, आनुवांशिक विकार। और यहाँ एक्वायर्ड में दो कैटेगरी हम पढ़ेंगे, एक होते हैं संक्रामक यानी कि communicable and the other one is non communicable. संक्रामक व गैर संक्रामक। कोई समस्या किसी को यहां तक जल्दी से बताओ एक बार।
जल्दी जल्दी से बताओ एक बार, क्लियर हुई कहानी? अब आती है मैम, यही जितने भी हम रोग देखेंगे ना, ये रोग अगर किसी पैथोजन से हो रहे हैं तो उसमें अलग अलग कैटेगरीज बन जाती हैं। जैसे बैक्टीरिया से होने वाले अलग रोग हैं, वायरस से होने वाले अलग रोग हैं, कवक से होने वाले अलग रोग हैं। तो हम एक एक की हेडिंग डाल के सबके बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले हमारी हेडिंग होगी अबाउट बैक्टीरियल डिजीजेस, ठीक है। तो यहाँ पर इसके बाद सबसे पहली हेडिंग आप क्या डालोगे, बैक्टीरियल डिजीजेस के बारे में। चलो भाई, बैक्टीरियल disease, जीवाणु जनित रोग, जो रोग जीवाणु से हमें लगते हैं, जीवाणु जनित रोग। अब मान लो अगर कोई रोग जीवाणु से हो रहा है तो जरूरी नहीं है कि वो मैम हमें हमारे पाचन तंत्र में असर करे, हमारे श्वसन तंत्र में असर करे, या हमारी स्किन से हमें लग जाए। मतलब वो किसी भी तरीके से बैक्टीरिया हमारी बॉडी में आ सकता है, ज़रूरी नहीं है कि वो सिर्फ एक ही माध्यम से आए। तो इसके अलग अलग सोर्सेज, अलग अलग माध्यम जो हैं वो यहाँ पर हमें दिखाई देते हैं, ठीक है। अलग अलग माध्यम हमें यहाँ पर नजर आते हैं, जिसमें सबसे पहले हम जो बात करेंगे, जरा देखेंगे एक बार। चलो भाई, अब बताओ मुझे यहाँ तुम्हें देख करके क्या समझ में आ रहा है, और ये टॉपिक अंत में पढ़ाने का रीजन क्या है। बेटा देखो, हम अगर कुछ कर रहे हैं तो सोच समझ के कर रहे हैं, है ना। अब अगर तरुण सिंह जैसे लोग नहीं पढ़ाई करेंगे, बेटा अगर आप नहीं पढ़ोगे तो दिक्कत यही होगी कि मैम एग्जाम का पता नहीं, लेकिन हमारी बाकी सारी जो दुविधाएं हैं ना वो ज़रूर बढ़ती चली जाएंगी। पढ़ लो, एग्जाम निकालना है, पता नहीं कहाँ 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 कॉपी पेस्ट करने लग जाते हो। अब तक हमने सारे बॉडी के सिस्टम्स पढ़े हैं। अब अगर मैं तुम्हें पहले ही पढ़ा देती कि बेटा ये निमोनिया है, ये आपका ब्रोंकाइटिस है, अस्थमा है, टाइफाइड है, ये पेट में यहाँ असर कर रहा है, लंग्स में वहाँ असर कर रहा है, तुम्हें कुछ समझ नहीं आता। अब तुम क्योंकि सारे सिस्टम्स पढ़ चुके हो, तुम्हें ये पता है कि मैम मेरी बॉडी के अंदर लंग्स में एल्वियोलाई कहाँ है, लंग्स के अंदर मेरे क्या क्या ब्रोंकाई है, क्या ट्रैकिया है, तो आप अब ईजिली उसको समझ सकते हो कि ये बीमारी किस पोर्शन पे अफेक्ट कर रही होगी। बताओ ज़रा ये रोग कौन सा है, और ज़रा मैं इधर संभाल लूँ इन्हें। चलो, क्या समझ पा रहे हैं आप इस रोग को देख करके? कोई बात नहीं, जो ऑफलाइन देखते हैं बहुत बढ़िया। इस रोग में मैम ये दोनों हमारे फेफड़े, और इन फेफड़ों के अंदर सबसे छोटे छोटे ये वायु कोश मुझे नजर आ रहे हैं, है ना। सबसे छोटे छोटे ये वायु कोश मुझे यहाँ पर नजर आ रहे हैं।
चलो अब मान लो अगर इन वायु कोश में क्या हो जाए, सूजन आ जाए, इन वायु कोश में क्या हो जाए, सूजन आ जाए। चलिए इन वायु कोशों में क्या हो जाए मैडम, सूजन आ जाए। कुछ इस प्रकार से आपको दिखाई दे कि इन वायु कोश अभी तक तो मुझे नॉर्मल नजर आ रहे हैं, लेकिन अचानक से इनके अंदर क्या दिख रहा है, कुछ फ्लूइड, कुछ द्रव, द्रव्य सा भरा हुआ नजर आ रहा है। इसको हम यहाँ पर कहते हैं कि भैया इसको क्या हुआ है, इसको निमोनिया हुआ है। कई बच्चों के अंदर, छोटे बच्चे हों बड़े हों, ठंड लग जाती है, आपके जो एल्वियोलाई जिसे हम वायु कोश कहते हैं, जो मेन फैक्टर है जहां से आपके ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का एक्सचेंज हो रहा है, अगर वहीं पर समस्या हो जाएगी तो मैम ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का एक्सचेंज नहीं हो पाएगा, क्योंकि इन एल्वियोलाई के अंदर से ही क्या होता है, इन वायु कोशों के अंदर से ही क्या होता है, हमारी ऑक्सीजन जाती है ब्लड में और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकलती है। अगर इन्हीं में ये लिक्विड सा भर जाएगा, इनमें इन्फ्लेमेशन हो जाएगा, इनमें सूजन आ जाएगी, तो फिर मैम क्या होगा, हर चीज़ कैंसर थोड़ी होती है, इसको कहते हैं निमोनिया। क्या कहते हैं, निमोनिया यहाँ पर इसको कहा जाता है। तो सबसे पहला रोग जो हम लिखेंगे वो होगा through respiratory system, through respiratory system, यानी कि ऐसा बैक्टीरिया जो श्वसन तंत्र के माध्यम से क्या कर रहा है, बॉडी के अंदर जा रहा है, थ्रू रेस्पिरेटरी सिस्टम, श्वसन तंत्र के माध्यम से। अब श्वसन तंत्र के माध्यम से सबसे पहला रोग जो हमें नजर आया वो है मैम निमोनिया। अब आपसे प्रश्न ये पूछा जाएगा कि भैया निमोनिया का पैथोजन बताओ जरा, तुम्हें ये तो पता है कि ये जीवाणु के द्वारा हो रहा है, लेकिन कौन सा जीवाणु है जो इसको यहाँ पर करा रहा है, कौन सा जीवाणु है जो इसको यहाँ पर करा रहा है, वो कहलाता है स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया, वो कहलाता है स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनिया। एग्जाम में ना डायरेक्ट यही चीजें हैं जो आपसे पूछी जाती हैं कि इस बीमारी का पैथोजन बता दो, इसका वेक्टर बता दो। बात समझ पा रहे हो? अब तुमसे ये थोड़ी पूछेगा कि भाई इसका पूरा इलाज कैसे होगा, कहाँ कहाँ क्या चीजें होंगी, वो बस इतना सा, बस इतना सा देखा जाएगा कि ये जो निमोनिया है, इस निमोनिया को पैथोजन कौन करा रहा है और इसके अंदर होता क्या है। तो आप बोलेंगे इसमें हमारे जो एल्वियोलाई हैं उनके अंदर इन्फ्लेमेशन देखने को मिलता है। इन्फ्लेमेशन मतलब सूजन हो रही है, इन्फेक्शन हो रहा है। तो यहाँ इन एल्वियोलाइज में यानी कि वायु कोश में क्या हुआ है, आपको संक्रमण देखने को मिल रहा है। नोट करेंगे इसे सभी, नोट कर लो भैया इसको सभी जल्दी जल्दी से एक बार। बिल्कुल।
इंग्लिश हिंदी दोनों में सेम है कहानी। चलो, कुछ लोग अपनी हरकत से जब बाज नहीं आते तो भैया क्या कर सकते हैं। क्लियर हुआ? तो निमोनिया के अंदर क्या हो रहा है, वायु कोश में संक्रमण आपको दिखाई दे रहा है। इसके बाद आता है अगला रोग जिसको हम कहते हैं ब्रोंकाइटिस। नेक्स्ट डालेंगे ब्रोंकाइटिस। अब ब्रोंकाइटिस में आपको ये पता है कि मैम दोनों फेफड़ों के अंदर हमारे जो वायु कोश बनते हैं उससे पहले कुछ विभाजन हमें इस प्रकार से नजर आता है कि हमारी ट्रैकिया, ये ट्रैकिया है और ये किस में विभाजित हो रही है, ये ये आपके ब्रोंकाई कहे जाते हैं। ये क्या कहे जाते हैं, ब्रोंकाई कहे जाते हैं। ये वापस से फर्दर एक डिवीजन यहाँ पर आपको दिखाई देंगे करते हुए, जिसके अंदर क्या आ रहे हैं, हमारे एल्वियोलाई आ रहे हैं। कुछ इस प्रकार से ही आप देखते हैं अपने फेफड़ों को। देखो भाई समझो चीजों को, कुछ इस प्रकार से आप देखते हो। अब मान लो अगर इन्फेक्शन तुम्हारा यहाँ कहीं हो रहा है, अगर यहाँ कहीं हो रहा है ब्रोंकाई के अंदर, किसी भी ब्रोंकाई में अगर सूजन आ रही है या यहाँ पर क्या हो रहा है, इन्फेक्शन हो रहा है, तो अगेन ऑक्सीजन का रास्ता तो यही है, ऑक्सीजन आपकी नहीं पहुंच पाएगी, ऑक्सीजन आपकी नहीं पहुंच पाएगी। और जब नहीं पहुंच पाएगी तो मैम इसी रोग को कहते हैं हम ब्रोंकाइटिस। ठीक है, इसी को हम यहाँ पर क्या नाम देते हैं, ब्रोंकाइटिस कहते हैं। जहां पर आपके ब्रोंकाई में क्या हो जाती है, सूजन आ जाती है, परमानेंट स्वेलिंग आ जाती है। तो इसके अंदर आप लिखेंगे permanent swelling of bronchi, bronchi में सूजन आना। आप अगर इसको देखोगे तो कुछ इस प्रकार से ये जो ब्रोंकाइटिस है भैया वो आपको यहाँ पर नजर आता है। देखो जरा इसको, ये ब्रोंकाइटिस कुछ इस प्रकार से, ये ब्रोंकाई क्या है, नॉर्मल है, लेकिन यहाँ क्या हो चुकी है, सूजन आ रही है। यहाँ क्या हो रही है, सूजन आपकी आ रही है। ठीक है, सूजन आ रही है। और ये हो गया निमोनिया हो गया, ये किसकी वजह से हो रहे हैं, ये सब आपके स्ट्रेप्टोकोकस नाम के बैक्टीरिया की वजह से दिखाई दे रहे हैं। तो यहाँ जो बैक्टीरिया कार्य कर रहा है, जो आपके इन रोगों को करा रहा है, जो जीवाणु के द्वारा हो रहे हैं, वो है स्ट्रेप्टोकोकस। तो यहाँ हम क्या नोट करेंगे कि भैया इसका पैथोजन क्या है, सवाल पूछा जाएगा, इसका पैथोजन क्या है, वो कहलाता है स्ट्रेप्टोकोकस। इसी स्ट्रेप्टोकोकस की स्पीशीज ने निमोनिया कराया था अभी, और यही स्ट्रेप्टोकोकस की एक अन्य स्पीशीज आएगी जो हमारी क्या कराती है, ब्रोंकाइटिस कराती है, स्ट्रेप्टोकोकस। क्लियर करो भाई, इसे नोट करो फटाफट से। हाँ जी, नोट करेंगे सभी इसको। चलो अगला आता है तीसरा। अब देखो यहाँ क्या हो रहा है, तीसरा रोग आता है जिसको आप यहाँ देख रहे हो, इसके अंदर क्या समझ में आ रहा है आपको कि मैम एक बीमारी होती है जिसे कहते हैं गलघोटू। क्या कहते हैं? डिप्थीरिया कहते हैं। डिप्थीरिया के अंदर हमारे गले में यहाँ डिप्थीरियल पैचेस जो हैं वो बनने शुरू हो जाते हैं, और इसकी वजह से क्या होता है, इसकी वजह से इंसान कोई खाना प्रॉपरली नहीं निगल पाता है, उसको उसको प्रॉब्लम जो है वो यहाँ पे खाने को निगलने में होने लग जाती है। इसको नाम देते हैं गलघोटू। गलघोटू किससे हो रहा है? कॉर्नी बैक्टीरियम डिप्थीरिया से आपको होता हुआ दिखाई देता है। तो तीसरा रोग जिसको नाम दिया जाता है डिप्थीरिया, डिप्थीरिया हिंदी में कहेंगे गलघोटू। इसका पैथोजन क्या है? तो आप बताएंगे भैया corynebacterium diphtheria, Corynebacterium diphtheria. Note करो इसे। हाँ हो सकता है, हो सकता है भाई। ये सारी चीज़ें अभी एक एक करके देखो, बहुत डिटेल में है ये बीमारियां, बट पॉइंट ये है कि आपके एग्जाम ओरिएंटेड नहीं है कि हम इसको इतना डिटेल में लेके जाएं। हम उतना पढ़ रहे हैं, वरना इनके लिए डेफिनेटली अलग अलग से सेशन लेके मैं आपको करवा दूंगी कि भैया किसमें क्या इलाज हो सकता है, किसके अंदर क्या क्या चांसेस जो हैं वो यहाँ पर बन सकते हैं। लेकिन अभी हम एग्जाम ओरिएंटेड अगर बात करें तो बेटा आपसे ज़्यादा से ज़्यादा ये पूछ सकता है कि बीमारी में हो क्या रहा है और इसका पैथोजन यहाँ पर क्या है। ठीक है, जहाँ जिसके लिए जितनी इंपॉर्टेंस होगी उस चीज़ को मैं आपका पूरा यहाँ पर कवर कराऊंगी। तो इसीलिए पैनिक मत करना कि मैडम ये जीवन में हमारे क्या नया हो गया, आपने तो हमें बताया ही नहीं, हमारा तो हाँ ठीक है तरुण जी। चलो, तो ये ब्रोंकाइटिस में सूजन आ गई, डिप्थीरिया में गलघोटू, आपके डिप्थीरियल पैचेस बनने शुरू हो जाते हैं। इसी प्रकार से एक रोग होता है जिसे कहते हैं पर्ट्यूसिस, जिसे कहते हैं काली खांसी, कुकर खांसी। तुमने सुना होगा किसी किसी को खांसी हो जाती है, बहुत लाउड साउंड आती है रात को सोते टाइम पर, सोया नहीं जाता व्यक्ति से, वो खांसता रहता है। तो वो क्यों होता है, वो किस वजह से होता है? वहां भी एक बैक्टीरिया है जो कार्य कर रहा है। आप अगर देखेंगे तो कुछ इस प्रकार से बच्चा रात को सो नहीं पाता, बच्चा हो, बड़ा हो, वृद्ध हो, किसी के अंदर भी ये रोग हो सकता है। ये भी जीवाणु जनित रोग है। ये पर्ट्यूसिस नाम के रोग में आपको क्या देखने को मिलता है कि कुक्कर खांसी, काली खांसी, लोग इसको कुत्ता खांसी भी यहाँ पर कहते हैं, ठीक है। चलिए तो अगला यहाँ पर हम क्या नोट करेंगे, नंबर फोर्थ होगा आपका पर्ट्यूसिस। पर्ट्यूसिस को काली खांसी कहा जाता है, काली खांसी और कुक्कर खांसी कई नामों से जाना जाता है। आप पूछेंगे इसका पैथोजन क्या है, मतलब इसका कारक जीव कौन करा रहा है, तो बेटा ये होता है बॉर्डटेला पर्ट्यूसिस, बॉर्डटेला पर्ट्यूसिस। अगर डायरेक्टली आपसे नाम पूछ लिया जाए तो आप इसको यहाँ पर बता सकते हैं। हुपिंग कफ भी इसको कहते हैं, बिल्कुल हुपिंग कफ भी इसी को यहाँ पर कहा जाता है, हुपिंग कफ। क्लियर है, इसको कहते हैं पर्ट्यूसिस। सबको चीजें क्लियर हो रही हैं? जल्दी जल्दी से बताओ। इसमें मेनली कफिंग ही होती है, इसमें ज्यादातर आपको खांसी आनी शुरू हो जाती है। आप लिख सकते हो लगातार परसिस्टेंट कफिंग, है ना, परसिस्टेंट कफिंग मतलब आपको खांसी जो है वो नहीं रुकती। आपने ये चीज़ फील करी होगी कि भैया रात को, दिन में वैसे नहीं होगी, रात में सोते टाइम आपको ज़्यादा खांसी आनी शुरू हो जाती है। चलो अगला लिखें। अरे वो कुकर नहीं, घर में सीटी क्यों बजा रहे हो कुकर वाली, इसे कुत्ता खांसी जिसे कहते हैं, तो वो वहां से कुकर नाम आ गया। अगला आता है जिसको नाम देते हैं ट्यूबरक्यूलोसिस, टीबी, ट्यूबरक्यूलोसिस, टीबी। अच्छा मुझे आप में से कौन बताने वाला है कि मैम हम ट्यूबरक्यूलोसिस को टीबी लिखते हैं, आखिर इस टीबी की फुल फॉर्म क्या है, आखिर इस टीबी की फुल फॉर्म क्या है, बताओ भाई, इस टीबी की फुल फॉर्म क्या है? निमोनिया में स्ट्रेप्टोकोकस, डिप्लोकोकस दोनों दिखाई देते हैं, ठीक है, दोनों ही आपको दिखाई दे जाएंगे अलग अलग तरीके से काम करते हुए। अगर मैंने आपको क्या बताया था, एक रोग होता है जिसको कहते हैं ब्रोंकाइटिस। ब्रोंकाइटिस में क्या हो रहा था, स्वेलिंग हो रही थी ब्रोंकाई में, मतलब यहाँ पर ना सूजन आ रही थी, यहाँ पर सूजन आ रही थी। लेकिन अगर वही सूजन आपको टीबी के साथ दिखाई दे, मतलब ट्यूबरक्यूलोसिस ब्रोंकाइटिस इसको यहाँ पर कहा जाता है, ट्यूबरक्यूलोसिस ब्रोंकाइटिस इसको यहाँ पर कहा जाता है, टीबी की जो फुल फॉर्म है, और उसके अंदर आपका ब्रोंकाइटिस ही सीवियर यहाँ पर होता हुआ हमें नजर आता है। तो आप जब टीबी के बारे में लिखते हैं तो आप क्या बताते हैं कि भैया ये फुल फॉर्म में कहा जाता है ट्यूबरक्यूलोसिस ब्रोंकाइटिस, इसको नोट करेंगे, ठीक है, टीबी, इसका pathogen mycobacterium, mycobacterium tuberculosis, mycobacterium tuberculosis इसका पैथोजन यहाँ पर कहा जाता है। और एक चीज याद रखना, बीसीजी की वैक्सीन होती है, बीसीजी यानी कि बेसिलस कामेट ग्यूरिन। आप जो पर्ट्यूसिस की बात कर रहे हो, हुपिंग कफ की, उसकी डीपीटी का टीका होता है, डिप्थीरिया पर्ट्यूसिस टिटनस का, ठीक है, ये होता है डीपीटी का भैया। डीपीटी यानी कि डिप्थीरिया, जिसे हमने बोला कि गलघोटू हो रहा है, पर्ट्यूसिस यानी कि जो हम बात कर रहे थे कुकर खांसी की, और टिटनस आएगा अभी हम आगे पढ़ेंगे, क्लोस्ट्रीडियम टिटनी से होता है। तो ये डीपीटी का ट्रिपल वैक्सीन लगती है जिसमें पर्ट्यूसिस हुपिंग कफ के लिए वैक्सीन लगाई जाती है। इसीलिए नहीं बताई क्योंकि अभी टिटनस होने दो फिर मैं आपको लगाऊं, लग, बताऊंगी। क्लियर? तो डीपीटी का टीका जो लगता है वो ट्रिपल वैक्सीन ऐसी एमएमआर का लगेगा, मीजल्स मम्प्स रुबेला का, वो देखा जाता है। तो ट्यूबरक्लोसिस की जब हम बात करते हैं तो ट्यूबरक्लोसिस माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस, इसको आप बोलते थे कि भैया संक्रमण है, मतलब आसपास में अगर आप देखोगे कि पहले ये एक दूसरे के अंदर फैलता हुआ हमें नजर आता था, अब इसी के लिए एक प्रोग्राम स्टार्ट किया है जिसको हम कहते हैं डी ओ टी एस, डॉट्स का प्रोग्राम है ना, डायरेक्ट, देखो जरा, इसके लिए एक प्रोग्राम जो है वो यहाँ पर शुरू किया गया है जिसको हम कहते हैं डी ओ टी एस। नोट करते चलेंगे सभी, लिख लो, directly observed treatment short course. आपको नियर बाय कई जगह पर डीओटीएस के टीके लगते, ट्यूबरक्लोसिस के बेसिकली टीके लगते हुए दिखाई दे जाएंगे। और ये टीबी आपको पता है कि मैम सिर्फ संक्रमण से ही फैल रहा है या फिर ये हमें कहीं और से भी लग सकता है। तो एक क्वेश्चन यहाँ से और बनता है, इसको ज़रूर नोट कर लेना कि ये सॉइल से भी, इसका जो इन्फेक्शन है ना वो आपको मिट्टी से भी लग सकता है। किससे? मिट्टी से भी आपको लग सकता है।
क्लियर? और इसी के लिए हम यूज करते हैं बीसीजी का टीका, यानी कि बेसिलस कामेट ग्यूरिन। इसके ऊपर सवाल आया हुआ है कि भैया बीसीजी तीनों की अलग अलग जो फुल फॉर्म्स हैं वो यहाँ पर आप बता सकते हैं। तो बेसिलस कामेट ग्यूरिन को लिख लो, ठीक है। वो तुमसे क्या पूछेगा, सी की फुल फॉर्म बता दो, जी की फुल फॉर्म बता दो, बी की बता दो। तो याद रखना बीसीजी का टीका जो है वो हम टीबी के लिए यहाँ पर इस्तेमाल करते हैं। सबको चीज़ें क्लियर हो रही हैं। ये सारी बीमारियां, ये सारे रोग आपको कैसे लगते हैं? रेस्पिरेटरी सिस्टम के द्वारा, यानी कि श्वसन तंत्र के द्वारा। मतलब आप सांस ले रहे हैं, आपके जो इनहेलेशन हो रहा है उसके साथ साथ हमें पूरे हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम में किसी बैक्टीरिया ने क्या कर दिया है, इन्फेक्शन यहाँ पर अपना बढ़ा दिया है। अगर आप लोगों को चीज़ें क्लियर हो रही हैं तो बेटा सेशन को शेयर ज़रूर करते चलना, ताकि आपके जितने भी दोस्त भाई बंधु हैं उन तक भी आपकी क्लास जो है वो ज़रूर पहुँच जाए। हाँ, बीमारी है, बीमारी को बीमारी की तरह कंसीडर किया करो, मैं तुम्हें क्या ही बोलूं बस। चलिए आगे बात करते हैं। ये श्वसन तंत्र से जो हमारे बैक्टीरियल डिसऑर्डर्स हैं उनके ऊपर हमने चर्चा करी। नेक्स्ट सेकेंड कैटेगरी आएगी थ्रू गट। अब तक हमने थ्रू रेस्पिरेटरी सिस्टम देखा, अब हम बात करेंगे थ्रू गट, यानी कि गट का मतलब होता है आपके आमाशय के रास्ते, आपके डाइजेस्टिव सिस्टम के रास्ते, जो पाचन तंत्र को प्रभावित करे, ठीक है। अब पाचन तंत्र के रास्ते सबसे पहला रोग आता है जिसको हम कहते हैं टाइफाइड। क्या आता है मैम? टाइफाइड आता है, टाइफाइड आता है। अब देखिए जब हम टाइफाइड की बात करते हैं तो इसका पैथोजन क्या है, इसका पैथोजन क्या है, वो कहलाता है साल्मोनेला टाइफी। साल्मोनेला टाइफी। हुआ क्या था कि अब जैसे तुम भी हो यार, तुम्हारा भी खूब मन करता होगा चलो मैडम आज घूम आते हैं, बाहर जाके कुछ बढ़िया सा खाकर आ जाते हैं ना। तो अगर आपका भी ऐसा कुछ रहता है कि बाहर जाए घूम फिर के आए और आपने ना आसपास नज़र नहीं फेरी कि मैम हम जहाँ पर बाहर कोई स्ट्रीट फूड खा रहे हैं वो अच्छा है हमारी हेल्थ के लिए, ख़राब है, या उसके आसपास कहीं मच्छर मक्खी तो नहीं पनप रहे हैं, पैदा हो रहे हैं, आपने नज़र नहीं फेरी और नहीं फेरी तो आप जा कर के बढ़िया गोलगप्पे खाकर आ गए। अब आ गए तो तुमने ध्यान नहीं दिया, उससे क्या हुआ, ये साल्मोनेला टाइफी वहाँ पर दूषित खाने व पानी में ग्रो कर रहा था और वहीं से कहाँ आ गया मैडम, आपके डाइजेस्टिव ट्रैक में आ गया। अब आ गया तो तुम घर आए, घर आके तुम्हारे पेट में दर्द, वॉमिटिंग, उल्टी, अजीब सी नोजिया, ठीक है, घबराहट, बेचैनी, आपको ये सारी चीज़ें शुरू हो गई। आपके इंटेस्टाइन में इन्फेक्शन होना शुरू हो गया। आपको जब ये इन्फेक्शन हुआ, आप डॉक्टर के पास गए, टेस्ट कराया, तो अल्टीमेटली आपको क्या निकला, टाइफाइड निकल गया। तो मैम ये सब चीज़ें होती कहाँ से हैं, क्यों होती हैं? जब आप इसका बात करेंगे पैथोजन की तो वो साल्मोनेला टाइफी है। ये एक प्रकार का जीवाणु है जो कहाँ था, जो था किसी दूषित खाने व पानी में, contaminated food and water, contaminated food and water, क्योंकि तुमने ध्यान ही नहीं दिया कि वो खाने के ऊपर कहीं जीवाणु तो नहीं बन रहे, ठीक है, कहीं वो दूषित तो नहीं है। तो दूषित खाने व पानी से आपको क्या फैल सकता है? आपको टाइफाइड की बीमारी फैल सकती है। आप बोलोगे मैम ये कहानी शुरू कहाँ से हुई? पिछले हफ्ते हो गया था, बस यही कहानी है। आप बोलोगे कहानी शुरू कहाँ से हुई? ये कहानी शुरू हुई जब आपने देखा कि मैम सबसे पहली एक लेडी थी जिनका नाम था Typhoid Mary, and she was a cook. वो क्या थी? वो एक कुक थी। अब वो खाना बना रही थी, वो दुनिया भर के लिए, मतलब वहाँ पे जो भी गेस्ट आए हुए थे उन सबके लिए वो खाना बना रही थी। अब जब वो खाना बनाने लगी, उनको था टाइफाइड, जो सबसे पहली बार उनको हुआ था। उन्होंने क्या किया, जितने भी लोगों के लिए खाना बनाया उन्होंने अपने द्वारा वो जितना भी बैक्टीरिया था वो उस खाने के अंदर पहुंचाया, और उस, उस खाने से जितने भी लोग थे वो सब क्या हो गए, टाइफाइड से संक्रमित पहली बार यहाँ पर हुए थे। सबसे पहली बार टाइफाइड से संक्रमित हुए थे। ये थी लेडी मैरी, जिनका नाम था एक्चुअली टाइफाइड मैरी, ठीक है, टाइफाइड मैरी। इन्होंने खाना बनाया। अब जितना भी इनके पास, मतलब सबसे पहले इनको टाइफाइड हो चुका था, इनके द्वारा वो टाइफाइड बाकी के दुनिया सब में वहाँ पे जितने भी थे उन सबको फैल गया। तो इन्हीं के नाम पे बीमारी का नाम क्या पड़ गया, टाइफाइड नाम पड़ गया। और वही टाइफाइड कैसे होता है, साल्मोनेला टाइफी नाम के जीवाणु से। वो जीवाणु हमारे आंतों में जाता है और जाकर के हमारी बॉडी में, पेट में, इन, आंतों में इन्फेक्शन करा देगा, आपकी जीभ के रैशेज हो जाएंगे, ठीक है, आपकी टंग के ऊपर वाइट कोटिंग आ जाएगी। दूषित खाना खा रहे हो, पानी पी रहे हो, नहीं ध्यान दे रहे हो, तो भैया ये रोग जो है वो पनप जाता है, ये रोग पनप जाता है। तो दो चीज़ें, दो चीज़ें आपकी यहाँ पर मुख्य तौर पे देखी जाती हैं, एक टाइफाइड का पैथोजन और ये फैल किससे रहा है, दूषित खाने पानी से फैल रहा है, और इसका पैथोजन क्या है, साल्मोनेला टाइफी यहाँ पर कहा जाएगा। बोलो कोई समस्या? बिल्कुल सही। तो याद क्या क्या रखेंगे मैम? देखो एक तो हम इन लेडी को याद रखेंगे यहाँ पर कि इनका नाम क्या था, टाइफाइड मैरी। और दूसरी चीज, इसका जो संक्रमण होता है, ठीक है, टाइफाइड का जो संक्रमण होता है वो आपकी आंतों के अंदर पेयर्स पैचेस में दिखाई देता है, आंतों के पेयर्स पैचेस वाले हिस्से में, पेयर्स पैचेस ऑफ इंटेस्टाइन। तो मेनली कहाँ जाता है ये, हमारी आंतों के अंदर जाता है और आंत के पेयर पैच को प्रभावित करता है। बोलो कोई समस्या किसी को? तो अगली बार से दूषित खाना पानी खाने से पहले नजर घुमाओगे या नहीं घुमाओगे? करेक्ट मैम, वन क्वेश्चन पूछिए। इसके बाद आता है अगला जिसको हम कहते हैं हैजा। आप देखो गर्मी आने वाली है, लोगों को सबसे ज़्यादा जो रोग होता है वो हैजा का होता है। एक तो टाइफाइड हो गया, तुमने ध्यान नहीं दिया, ठीक है। इसके बाद क्या होगा, इसके बाद आता है जिसको हम नाम देते हैं हैजा, यानी कि कोलरा।
अब हैजा का पैथोजन क्या है? हैजा का पैथोजन क्या है? हो तो मैम ये भी किससे रहा है, एक प्रकार के जीवाणु से हो रहा है, और इसका पैथोजन क्या देखा जाएगा, वो होता है Vibrio cholera. Vibrio cholera, Vibrio cholera. ये मुख्य तौर पे कंटेमिनेटेड वाटर से फैलता है, दूषित पानी से आपको फैलता हुआ नजर आएगा। इसमें खाने का रोल नहीं है। अगर तुमने ऐसा पानी पी लिया जो कि दूषित है, दूषित पानी से ये फैलता हुआ नजर आता है। तो इसके संक्रमण में कोई मक्खी मच्छर नहीं आ रहा है, इसका पैथोजन आपको दिखाई दे रहा है कि एक जीवाणु है, लेकिन ये दूषित खाने पानी से फैलते हुए हमें नजर आ रहे हैं। ठीक है, विटामिन एंड मिनरल्स हम ऑलरेडी कर चुके हैं, आप लोग पूरी प्लेलिस्ट को चेक कर लेना, उस प्लेलिस्ट में स्टार्टिंग की क्लासेस में हम विटामिन्स के ऊपर ऑलरेडी चर्चा कर चुके हैं। बोलो भाई, बात समझ में आ रही है सबको? तो इसका कंटेमिनेशन कैसे दिखाई देगा? दूषित पानी से दिखाई देगा। ये भी कहाँ जाएगा? आपकी छोटी आंत में जाएगा, मतलब इसका जो बैक्टीरिया है वो कहाँ जाएगा? हमारी स्मॉल इंटेस्टाइन में जाएगा और वहां जाकर के अपनी संख्या को बढ़ाता है स्मॉल इंटेस्टाइन में, और वहां जाकर के ये बैक्टीरिया क्या करता है? मल्टीप्लाई करता है, मल्टीप्लाई यानी कि संख्या वृद्धि करता है। और जब इसकी संख्या वृद्धि आंतों में होगी तो अल्टीमेटली ये बीमारी आपको इस तरीके से फैलती हुई नजर आती है। तो पूछ लेगा कि भाई इन्फेक्शन कहाँ हो रहा है, आप पेट में मत लगाना, मेजरली आंतों के अंदर इनका जो इन्फेक्शन है वो यहाँ पर आपका देखा जाता है। Is this clear? Next रोग जो बनता है, देखो एक हमने टाइफाइड पढ़ा आपके इंटेस्टाइन में, दूसरा हमने कोलेरा देखा, तीसरा जो बहुत कॉमन है, जो आमतौर पे डेली अगर आप देखोगे तो किसी ना किसी को होता ही रहता है, इसे कहते हैं फूड पॉइजनिंग। क्या कहते हैं? फूड पॉइजनिंग यहाँ पर कहते हैं, फूड पॉइजनिंग कहते हैं। तो तीसरे रोग को हम नाम देते हैं बॉट्यूलिज्म। बॉट्यूलिज्म यानी कि फूड पॉइजनिंग, खाद्य विषाक्तता, फूड पॉइजनिंग, खाद्य विषाक्तता। अब मुद्दा वही है कि मैम देखो इसका भी कोई ना कोई पैथोजन होगा, ठीक है, इसका भी कोई ना कोई पैथोजन मतलब कारक जीव होगा, वो क्या होता है? क्लोस्ट्रीडियम बोट्यूलिनम।
ठीक है, क्लोस्ट्रीडियम बॉट्यूलिनम इसका कारक जीव यहाँ पर दिखाई देता है। अगेन बात वही है कि आप अगर खाना पानी खा रहे हो, पी रहे हो और आपने ध्यान नहीं दिया कि वो शुद्ध है, वो स्वच्छ है, उसके ऊपर कोई कीड़े मकोड़े तो नहीं है, उसके ऊपर किसी भी प्रकार का कोई बैक्टीरिया वायरस तो नहीं है, देखा जाए तो आपको पता ही नहीं चलता कि कहाँ बैक्टीरिया का इन्फेक्शन हो रहा है। लेकिन ये चीज़ ज़रूर ध्यान रखा करो कि आसपास में कहीं कोई नाले या किसी भी प्रकार से कोई ओपन सीवेज या आपका कोई भी कूड़े का ढेर तो नहीं है, क्योंकि वहाँ डेफिनेटली आपके जो मक्खी मच्छर हैं वो बनते हुए नजर आते हैं और अगर वो हैं तो वो बीमारियों को ज़रूर फैलाएंगे, वहाँ से जितना भी इन्फेक्शन होगा वो फैलता हुआ नजर आता है। इसीलिए कहते हैं आसपास की चीज़ें, आसपास का एनवायरनमेंट अपना साफ रखो, जहाँ खा पी रहे हो वहाँ ध्यान से खाओ पियो, वरना भैया ऐसे रोग आप गर्मियों में खास तौर पे सबसे ज़्यादा होते हैं। इंसान कहीं बाहर निकला, भूख लगी, प्यास लगी, उसने क्या किया, पानी पी लिया और नहीं ध्यान दिया कि भैया वो साफ है या नहीं है। क्लियर? केमिस्ट्री की क्लास होगी आपकी नेक्स्ट वीक से, सोमवार से बता दिया है आपको, मंडे से आपकी क्लासेस जो है वो केमिस्ट्री की होंगी, ठीक है। तब तक के लिए जो आपका बायो का पोर्शन है वो आपका कवर कराया जा रहा है। सबको कहानी समझ में आ रही है? करेक्ट। खाद्य विषाक्तता इसको यहाँ पर कहा जाता है, बिल्कुल इसी प्रकार से हमने जो श्वसन तंत्र से हो रहे हैं, या मैंने आपसे बात करी कि जो आपके मुख्य तौर से आपके पाचन तंत्र में हो रहे हैं, ये रोग हमने देखे। कुछ ऐसे भी होते हैं जो आपको सेक्सुअली ट्रांसमिट होते हुए नजर आते हैं, कुछ ऐसे भी होते हैं जो सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीजेस दिखाई देते हैं। तो तीसरी हेडिंग हम क्या डालेंगे, थर्ड हेडिंग है थ्रू STDs। STD की फुल फॉर्म होती है सेक्सुअली ट्रांसमिटेड disease, ठीक है। यहाँ पर अलग-अलग रोग आपको जो है वो नजर आते हैं, जैसे कि हम बात करें, चलिए इसके अंदर अगर हम बात करें जेनाइटल वॉर्ट्स के बारे में, आपने सिर्फ और सिर्फ इनके पैथोजेंस को थोड़ा सा ध्यान रखना है, पैथोजेंस को थोड़ा सा ध्यान रखना है कि ये यहाँ पर क्या हो जाएगा, ठीक है। जितने भी आपके बैक्टीरियल डिसऑर्डर्स दिखाई देते हैं उसमें, एक सेकेंड इसको करो, गोनोरिया, एक गोनोरिया होता है और दूसरा सिफिलिस नाम का रोग जो है वो नजर आता है। ये दोनों क्या होते हैं, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीजेस यहाँ पर दिखाई देते हैं। आप बात करेंगे बेटा, पीडीएफ आपको abhinay maths एप्लीकेशन पे मिल जाएगी, पिछली दो क्लासेस की अभी नहीं मिली है, वो मैं आपको इस क्लास के बाद अपलोड करवा दूंगी, तो वो भी सेशन जो है वो आपका अपलोड हो जाएगा, करेक्ट। तो जो नहीं मिली है वो भी आपको पहुंचा दी जाएंगी। कहानी समझ में आ गई? चलो, तो गोनोरिया की बात करी जाए तो गोनोरिया का पैथोजन क्या होता है? नाइसीरिया, नाइजीरिया मत ले जाना इसको, नाइसीरिया गोनोरिया, अच्छा, आपने एक चीज़ नोट करी होगी कि जितने भी साइंटिफिक टर्म्स हैं, मैं ऑलरेडी आपको बता चुकी हूँ, जितने भी आप ऐसे नाम देखोगे इनका first letter capital, second small और दोनों को सेपरेटली अंडरलाइन किया जाता है। ये किसी भी साइंटिफिक नेम को लिखने के नियम हैं जो हमने ऑलरेडी बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर के अंदर पढ़े थे कि जब भी ऐसा कुछ नाम होगा आप उसको सेपरेटली अंडरलाइन करोगे, करेक्ट। तो इसे कहते हैं नाइसीरिया गोनोरिया। नेक्स्ट आता है जिसको हम बात करते हैं सिफिलिस। सिफिलिस के पैथोजन की बात करें, ठीक है, इन दोनों के पैथोजन हमारे क्या हो जाएंगे, बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पर हो जाएंगे। ट्रेपोनीमा पैलिडम, ट्रेपोनीमा पैलिडम मुख्य तौर से यौन संपर्क की वजह से आपको फैलते हुए नजर आते हैं। इनके अंदर ये जो जीवाणु हैं, ये दोनों जीवाणु हैं, नाइसीरिया गोनोरिया और ट्रेपोनीमा पैलिडम, ये दोनों क्या करते हैं, ये दोनों मुख्य तौर से रोग को कराने का काम करते हैं। जो लोग ओवर यूज करते हैं बर्थ कंट्रोल पिल्स का, उनको भी ये गोनोरिया नाम की समस्या जो है वो होती हुई नजर आती है, ठीक है। गोनोरिया नाम की समस्या जो है वो होती हुई नजर आती है। पीडीएफ abhinay maths एप्लीकेशन पे मिल जाएगा। एप्लीकेशन पे आप जाओगे, फ्री कंटेंट के अंदर ए टू जेड सेक्शन में आपको सारी science classes की पीडीएफ जो है वो अवेलेबल, अवेलेबल हो जाएंगी, ठीक है। वो सारी पीडीएफ आपको यहाँ पर अवेलेबल हो जाएंगी। तो अगर आपको नहीं मिली है तो आप देख सकते हैं। बाकी इसके अंदर होता क्या है, एक तो जितने भी आपके रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है उसमें पेन शुरू हो जाता है, यूरिन पास करते टाइम पर आपको दिक्कत होनी शुरू हो जाती है, पेनफुल यूरिनेशन होता है, बॉडी के ऊपर कुछ इस प्रकार से रैशेज आपको नजर आते हैं धीरे धीरे जब इस रोग की स्टेज यहाँ पर बढ़ती हुई नजर आती है, ठीक है। धीरे धीरे जब इस रोग की स्टेज बढ़ती है तो आपको स्किन के ऊपर दाने, रैशेज नजर आते हैं। ये सिफिलिस के अंदर आप एक कॉमन सिम्टम देखते हो, सिफिलिस के अंदर, ठीक है। तो ये किसकी वजह से हो रहा है, बैक्टीरिया से हो रहा है, जिसे हम कहते हैं ट्रेपोनीमा पैलिडम। ट्रेपोनीमा पैलिडम लिख लो भाई, गोनोरिया का है और सिफिलिस में आता है ट्रेपोनीमा पैलिडम, ठीक है, ट्रेपोनीमा पैलिडम, करेक्ट। इसके बाद आता है एक रोग जिसको कहते हैं मेनिंजाइटिस। मेनिंजाइटिस मतलब, अब सोचो जरा और मुझे फटाफट से बताओ कि मैम ये मेनिंज कहाँ था। हाँ भाई, ये मेनिंज कहाँ था, एक बार आप सभी मुझे बताएंगे। मेनिंज आपने कहाँ पढ़ा था? आपके मन में आएगा मैम आपने ना ब्रेन के ऊपर वाली कवरिंग हमें बताई थी कि उसे हम मेनिंजेस कहते हैं, कि ब्रेन के ऊपर ड्यूरा मैटर, अरेक्नॉइड, पाया मैटर जो हमारी प्रोटेक्टिव लेयर्स प्रेजेंट थी, उनको हम, उन्हीं को हम क्या कहते हैं भैया, इनको मेनिंजेस कहा जाता है। आप बोले कि मैम देखो ये पूरा का पूरा मस्तिष्क है, इसके ऊपर सबसे ऊपर हमारी कपाल की हड्डी है और उसके बीच में हमारी तीन लेयर्स होती हैं जिन्हें मेनिंज कहा जाता है। अंदर की तरफ क्या हो गया, पूरा ब्रेन हो गया। इन तीनों मेनिंज की लेयर के अंदर आपका जो पैथोजन है वो जाकर के क्या करता है, अफेक्ट करता है, जिसको हम मेनिंजाइटिस नाम का रोग बोलते हैं। आप अगर नहीं समझ पाएंगे तो आप एक चीज़ तो यहाँ पर याद रखेंगे कि किसी भी नाम के पीछे आइटिस लगा हुआ है, मतलब उस पर्टिकुलर पार्ट पे क्या हो रहा है, इन्फेक्शन हो रहा है, वहां पर सूजन है, वहां पे प्रभावित उस ऑर्गन को इस बैक्टीरिया ने किया हुआ है। तो आप ये भी कह सकते हो कि मैम ब्रेन के अंदर जब हमें क्या दिखाई देता है, मेनिंजाइटिस, तो वहां बैक्टीरिया ने कौन सी लेयर पे प्रभाव डाला हुआ है उसको हम मेनिंजेस यहाँ पर कहते हैं, उसी को हम मेनिंजेस यहाँ पर कहते हैं, बिल्कुल। और ये किस वजह से हो रहा है, ये मुख्य तौर पे आपके इस मेनिंज के अंदर सूजन हो रही है, इन्फ्लेमेशन हो रहा है, नाइसीरिया स्पीशीज की वजह से ये होता हुआ दिखाई देता है, इन्फ्लेमेशन ऑफ मेनिंजेस जिसको हम यहाँ पर कहते हैं। तो मेनिंज का पैथोजन पूछा जाएगा, ये नाइसीरिया, जो अभी हमने गोनोरिया की बात करी थी, नाइसीरिया गोनोरिया, वही प्रजाति वही जीनस आपका यहाँ पर मेनिंज कराता हुआ नजर आता है। हो क्या रहा है, इन्फ्लेमेशन ऑफ मेनिंज, यानी कि सूजन और संक्रमण। लेकिन इसके साथ हमें क्या याद रखना है कि मैम ये जीवाणु का अटैक सीधे हमारे ब्रेन पे नजर आता है, यानी कि ये वाला जो जीवाणु है ये कहाँ जाएगा, हमारे ब्रेन की इस लेयर पे जाएगा, आउटर लेयर ऑफ ब्रेन। बोलो, बात समझ आई सबको?
अच्छा यार देखो मुझे तो नहीं समझ आता, मतलब तुमने थ्योरी पढ़ी नहीं है, पहले क्वेश्चन कर लो, पहले थ्योरी पढ़ लो पूरी, फिर क्वेश्चंस भी करेंगे अपन, पहले थ्योरी तो समझ लें। क्यों भाई, पहले थ्योरी तो समझ लें, उसके बाद सारे क्वेश्चंस को भी अपन कवर करेंगे। तो मैम ये कहानी होती है हमारे जीवाणु से होने वाले रोगों की, जितने भी बैक्टीरियल डिसऑर्डर्स हम यहाँ पर देखते हैं, चाहे वो रेस्पिरेटरी सिस्टम से हो रहे हो, चाहे वो आपके श्वसन तंत्र के अलावा पाचन तंत्र से हो, या आपको सेक्सुअली ट्रांसमिटेड यहाँ पर नजर आए हों, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड यहाँ पर नजर आए हों। इसके साथ साथ अब नेक्स्ट जो हमें यहाँ पर बात करनी है वो है हमारे बैक्टीरियल के बाद वायरल डिसऑर्डर्स के बारे में। किसके बारे में भैया? वायरल डिसऑर्डर्स के बारे में। लेकिन अगर आप मेनिंजेस, मेनिंजेस के अंदर होने वाले इन्फ्लेमेशन को देखोगे, काफ़ी सारे सिम्टम्स यहाँ पर नज़र आ जाएंगे आपको, जैसे बुखार हो रहा है, नींद नहीं आ रही है, सर में दर्द हो रहा है, थकावट फील हो रही है, बॉडी के अंदर आपको रैशेज हो रहे हैं। ये सारे जब ब्रेन के ऊपर किसी भी चीज़ का प्रभाव पड़ता है, कोई भी जीवाणु अगर प्रभाव डालेगा तो काफ़ी सारे अलग अलग सिम्टम्स हो जाएंगे और आपको और आपको मुख्य तौर पे ये सारे रोग जो हैं वो नज़र आते हैं जीवाणु के द्वारा। तो बोलो इतनी कहानी सबको समझ आई कि नहीं आई, जल्दी से बताएंगे एक बार। मैम आप मेरा कमेंट इग्नोर क्यों करती हो? अरे मुझे कमेंट तुम्हारा दिखा अब है तो बताओ इग्नोर क्यों करूँगी मैं। बायोलॉजी कब तक कंप्लीट होगा दिनेश जी? इस हफ्ते आपकी बायोलॉजी कवर हो जाएगी नेक्स्ट मंडे, मतलब अब जो आपका सोमवार आ रहा है उस सोमवार से हम स्टार्ट कर रहे हैं केमिस्ट्री। सो केमिस्ट्री और फिजिक्स आपके इस पूरे अप्रैल माह के एंड में ख़त्म हो जाएगा, बिल्कुल परेशान मत होना। तो अप्रैल के एंड तक आते आते ये बैच आपका पूरा कवर हो जाएगा। आप में से जो भी तैयारी कर रहा है उसी अकॉर्डिंग अपने पैटर्न को स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है। चलिए तो आज के सेशन को हम यहीं तक रखते हैं, कल शुरू करेंगे आपके वायरल डिसऑर्डर्स को, यानी कि आपके जो विषाणु से होने वाले रोग हैं उनके बारे में हम कल अध्ययन करेंगे और इस चैप्टर आपका लगभग कल कवर हो जाएगा। And then we will start the most important questions जो भी इस चैप्टर के यहाँ पर रहेंगे। ज़्यादा टॉपिक्स मैं वापस से बता रही हूँ नहीं बचे हैं, जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं अब मैं आपको वो करवाऊंगी, कल ये टॉपिक कवर हो जाए उसके बाद। तो अब यहाँ तक अच्छे से रिवाइज कर लेना, इसकी पीडीएफ मैं आपको अवेलेबल करा दूंगी, आप ऐप को डाउनलोड करके जल्दी से अपनी पीडीएफ को यहाँ पर ले सकते हैं। इसी के साथ कुछ इंपॉर्टेंट सूचना मैं आपको यहाँ पर दे दूं, वो कुछ इस प्रकार से है कि आप सभी साथियों ने अगर अभी तक ऐप को डाउनलोड नहीं किया है तो बेटा एक बार ऐप डाउनलोड ज़रूर कर लेना, क्योंकि पीडीएफ वहीं मिलेगी। और आप लोगों का abhinay maths बिल्कुल एप्लीकेशन पर अभिनय सर का कंप्लीट बैच जो है वो स्टार्ट हो चुका है। आप अगर एडवांस मैथ्स पढ़ना चाहते हैं तो जल्दी से जल्दी इस बैच को एनरोल कर लें, क्योंकि ये आपका स्टार्ट इक्कीस मार्च से यहाँ पर हो चुका है, ठीक है। इसी के साथ साथ आपका ए टू जेड पैक, जिसके अंदर आप परेशान ना हो, आपको हर एग्जाम की तैयारी के लिए सारे सब्जेक्ट्स कंप्लीट, सारे बैचेस की लाइव और रिकॉर्डेड जितनी भी क्लासेस हैं वो सब आपको यहाँ पर दी जा रही हैं, साथ में पीडीएफ नोट्स एंड आपका जितना भी क्वेश्चन सीरीज रहती है। तो इसमें आप एनरोल करें, अपनी तैयारी को और भी अच्छा करें। और साथ में जो अभी आपका करेंटली प्री टारगेट बैच है वो मुख्य तौर से अगर हम बात करें जिसमें आपके प्रीलिम्स को ओरिएंटेड तैयारी जो है वो कराई जा रही है। इकतीस मार्च को उसके रजिस्ट्रेशन यहाँ पर क्लोज हो रहे हैं, जिसमें आपको मिल रहा है साथ साथ में कंप्लीट, ठीक है, कंप्लीट आपका SSC का पास पंद्रह हज़ार से ऊपर इसमें मॉक टेस्ट है। आप इन सभी बैचेस में जिसमें भी आपको लगता है एनरोल करके अपनी प्रिपरेशन को स्टार्ट कर सकते हैं। बाकी मिलेंगे आप लोगों से नेक्स्ट सेशन में अपना कल शाम छः बजे। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें। Have a very good day and same time same जगह पर आपसे मुलाकात होगी, लेकिन कंसिस्टेंसी के साथ, है ना, रेगुलर टाइम ज़रूर बना के रखें। Till then have a very good day. जय हिंद, जय भारत।